नमस्कार दोस्तों, एग्जामपुर परिवार में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे बिहार के प्राचीन स्थल सप्तपर्णी गुफा के बारे में। इससे जुड़े हुए वैसे तमाम जानकारी जहां से सवाल पेपर में आते हैं उसको कवर करने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले तो आप लोग को याद रखना है कि यह सप्तपर्णी गुफा जो है ये कौन सा धर्म से जुड़ा हुआ है, तो आप लोग को याद कर लेना ये बौद्ध धर्म से जुड़ा हुआ है। आप लोग को पहला सवाल तो यहीं पे बन जाएगा कि ये बौद्ध धर्म से आप लोग को जुड़ा हुआ देखने को मिलेगा। और जो कि इसका अगर लोकेशन की बात करें तो बिहार के नालंदा जिला के राजगीर में देखने को मिलेगा। कहां पर? तो ये राजगीर में आप लोग को। तो पहला सवाल तो सप्तपर्णी गुफा एक प्राचीन बौद्ध स्थलों के तौर पे जाना जाता है जो कि बिहार के राजगीर में आप लोग को देखने को मिलेगा। यह वह स्थान है जहां पे गौतम बुद्ध की मृत्यु के ठीक बाद मगध सम्राट अजातशत्रु के संरक्षण में चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में पहली बौद्ध संगीति देखोगे। महात्मा बुद्ध के मृत्यु के बाद जो है उनके विचारों को लोगों तक पहुंचाने के लिए क्या किया गया था, तो बौद्ध संगीति का आयोजन करवाया गया था। तो पहला बौद्ध संगीति जो है राजगीर में यहीं पे हुआ था, सप्तपर्णी गुफा के पास में हुआ था। इस परिषद की अध्यक्षता जो अगर बात किया जाए बुद्ध के सबसे वरिष्ठ शिष्यों में से एक महाकश्यप। तो एक सवाल ये भी बनेगा कि पहली बौद्ध संगीति कहाँ पे हुआ था, तो आप लोग को राजगिरी, जिसको पुराने समय में अब उसी को राजगीर के तौर पे हम लोग जानते हैं। और इसकी अध्यक्षता कौन किया था, तो देखो दो सवाल, एक अध्यक्षता पूछेगा, एक शासनकाल। शासनकाल तो अजातशत्रु के शासनकाल में, और अध्यक्षता किसने किया था, महाकश्यप, जो कि महात्मा बुद्ध का सबसे वरिष्ठ शिष्यों में से एक माने जाते हैं। और बौद्ध ग्रंथों के अनुसार बुद्ध ने राजगीर की अपनी अंतिम यात्रा के दौरान इस गुफा में कुछ समय तक बिताया था, ऐसा कहा जाता है। यहाँ पे ध्यान धारण भी किए थे। आप पिक्चर के माध्यम से देख सकते हैं, यहाँ पे आप पिक्चर में आप लोग को पूरी तरह से स्पष्ट नजर आ रहा होगा। आपको बताते चले कि यह सप्तपर्णी गुफा ही थी जहाँ पे 500 भिक्षुओं जो बौद्ध धर्म से जुड़े हुए अनुयायी थे, उनके मानने वाले लोग थे, एक परिषद ने बुद्ध की मृत्यु के बाद भावी पीढ़ियों को भगवान बुद्ध की शिक्षाएं देने के लिए जो है आनंद, जो कि बुद्ध के चचेरे भाई और उपालि को नियुक्त करने का निर्णय लिया था। यानी कि वो क्या कहते हैं यहाँ पे कि जो भी लोग बौद्ध धर्म के लोग थे जिनको जानने के प्रयास करते थे, उनसे जो है बौद्ध धर्म के बारे में जानने के लिए अपने आप को जो है कहीं ना कहीं एक तरह से बोल सकते हैं कि मुक्ति का मार्ग जो बोला जाता है ना, तो ये जो है उस समय जो है भाग भी लिए थे। लगभग में 500 जो है यहाँ पे बौद्ध धर्म के अनुयायी यहाँ पे शामिल हुए थे। अजातशत्रु नामक जो है मगध शासक ने इन गुफाओं के सामने एक सभा मंडप भी बनवाया था, जिसका उपयोग प्रथम बौद्ध परिषद के लिए किया गया था। आज गुफा एक लोकप्रिय स्थल के तौर पर है जो हर साल दुनिया भर से हजारों पर्यटकों को कहीं ना कहीं आकर्षित करता है, जो कि आप तस्वीर के माध्यम से। तो देखो मैं सोचा हूं कि बिहार से जुड़े हुए छोटे-छोटे जानकारी जहां से सवाल एग्जामिनर पूछते हैं पेपर में, उसको भी आप लोग को करवाऊं ताकि आपके आने वाले एग्जाम में वो कहीं ना कहीं कारगर हो। तो मैं उम्मीद करूंगा ये सेशन आप लोग को छोटा सेशन है मगर आपको काम की चीजें हैं, आप लोग को समझ में आ गया होगा कि मैं क्या बताना चाहता हूं। आप लोग को मैं सोच रहा हूं कि छोटे-छोटे वीडियोज के माध्यम से बिहार के बारे में बताने का प्रयास करूँ। तो आप लोग को इसमें सपोर्ट करना है, आप लोगों को सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाना है, सेशन को शेयर करना है, लाइक करिए और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा पहुंचाने का प्रयास करिए, कमेंट जरूर करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप लोगों को देखते रहना है एग्जामपुर। जय बिहार।